नमस्ते दोस्तों, आप देख रहे है वाइरल हिंदी न्यूस दोस्तों तीन दिन तक चली इस अर्बप्ती के बेटे की शादी देशी अंदाज में दिखी दुलहन ब्रिटेन के रहने वाले भारतवंशी बिलेनियर बिजनेस्मेन महमूद कमानी के बेटे की इटली में शादी सुर्खियों में है उनके 28 साल के बेटे अदम ने लेक कोमो में अपनी गरल फ्रिंद शर्लोट मैखेल से शादी की है शादी से रिमनी तीन दिनों तक चली जिसमें शर्लोट वेडिंग गाउन के साथ-साथ इंडियन ड्रेसेज में भी नजर आई बता दे अदम के दादा गुजरात में महात्मा गांधी के साथ स्कूल जाया करते थे विदेशी दुलहन, देशी ड्रेस, कमानी अदम 165 अरब रुपए के फैशन एमपायर बुहूं के मालिक हैं उनके बेटे की इस शादी में साढ़े आठ करोड रुपए खर्च हुए शादी के सभी फंक्षन लेक कोमो में मौझूद 24 एकर वाले प्राइवेक पार्कलेंड विला इब्रा में हुए ये जगह होलीवूड के फिल्मों में भी नजर आ चुकी है इन तीन दिनों के फंक्षन के दोरान दुलहन कई मौकों पर इंडिया ड्रेस में दिखी जबकि कुछ मौकों पर प्रिंसेज गाउन और तेरा ताज में नजर आई फैमिली मेंबर्स ने शादी से पहले की तैयारियों की फोटोज सोशल मीडिया पर शेयर की है जिसमें दुलहन दोस्तों के साथ एंजोई करती नजर आ रही है दुलहन शर्लोट ने भी अपने नएम एनेक्यूर से लेकर किस्टल बाली पिंक नेल पॉलिश लगे हाथों की फोटोज पोस्ट की है धन्यवाद जिसमें पॉलिश बाल जोस्तों की पुलिश थार्मिल शेल वीड़े है